Hi everyone, good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो के अंदर हम दो टॉपिक को कवर करेंगे। पहला होगा Montreal Protocol और सेकंड जो टॉपिक उसको हम कवर करेंगे वो है Preservation of Ozone Layer। इसमें हम Top MCQs को आज कवर करेंगे जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप JKSSB exam की तैयारी कर रहे हैं या उसके साथ SSC, CGL या Railway exam की तैयारी कर रहे हैं तो सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है Montreal Protocol और Preservation of Ozone Layer। Start करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा 16 सितंबर को हर साल जो है International Day for the Preservation of the Ozone Layer इसको मनाया जाता है, या इसको वर्ल्ड ओजोन डे भी बोलते हैं, to commemorate the signing of the Montreal Protocol. तो ये आपको 16 सितंबर डेट याद रखनी है, International Day for the Preservation of Ozone Layer, जिसको वर्ल्ड ओजोन डे बोला जाता है। किसके लिए? ताकि, ए, कमेमोरेट करने के लिए इस दिन, अ, साइन किया गया था Montreal Protocol। सेकेंडली यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है थीम का क्या रहा था इसका, अगर हम बात करें International Day for the Preservation of Ozone Layer 2022, क्योंकि सितंबर के मंथ में इसको हम, अ, मनाते हैं, तो अभी सितंबर दूर है, तो 2022 का मैं यहाँ पे आपको थीम बता दूँ। अ, UN Environment Programme for International Day for the Preservation of Ozone Layer 2022 is, ये इस बार का थीम था 2022 का, Global Cooperation Protecting Life on Earth। और ये इस थीम का मीनिंग क्या है? More people will be able to access vital cooling technology without further warming the planet. ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 2022 का थीम है। Montreal Protocol क्या है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Montreal Protocol का ये एक वर्ल्ड वाइड एग्रीमेंट है जिसका मीनिंग है स्टॉप करना production of substances causing ozone depletion, जिससे ओजोन डिप्लीट हो उसको उनका उनके जो प्रोडक्शन उसकी प्रोडक्शन को ख़त्म करना। अडॉप्टेड किया गया था 6 सितंबर 1987, आपको ईयर और डेट याद होनी चाहिए। Protocol is to date the only UN treaty ever that has been ratified by every country on earth, all UN member states. इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा it has led to the phase out of 99% of ozone depleting chemicals, जैसे रेफ्रिजरेटर हो गया, एयर कंडीशनर्स हो गया और मैनी अदर, इनका हमने यूज़ जो है कम करना है। और India is a party to be Montreal Protocol जो रही है दो उन्नीस सौ, अ, नाइनटीन नाइन्टी टू से, ठीक है, तो जून 1992 से इंडिया जो है इसका, इसका मेंबर रहा है Montreal Protocol का। तो अब क्वेश्चंस की बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इसमें से कौन सा जो है can be listed as a co benefit of the Montreal Protocol? Option है आपके पास development of green fuels, reduction in CO2 emission, reduction in air pollution या हाजार्डस वेस्ट मूवमेंट। सो आप कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर बता-, बताते जाइएगा। सो आंसर यहाँ पे आपका बी रहेगा, reduction in, uh, carbon dioxide emission. ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन बी रहेगा इसका राइट आंसर। तो reduction in carbon dioxide emission is one thing that would come out as a co benefit from Montreal Protocol.
क्वेश्चन नंबर टू, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है ट्रू है अगर हम बात करें Montreal Protocol की? It was an international agreement made in 1987, बिल्कुल ईयर जो है 1987 है, जैसे मैंने आपको बताया 16 सितंबर। It is considered under the Vienna Convention, क्या इसको कंसीडर किया जाता है अंडर वीना कन्वेंशन में? ऑप्शंस आपके पास हैं। सो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? सी रहेगा, जहाँ पे सी जहाँ पे आपका रहेगा, that is both दोनों है जी, ठीक है, 1987 और, uh, it, it is considered under the Vienna Convention. तो Montreal Protocol एक प्रोटोकॉल है जिसको, uh, that sits under the Vienna Convention and is it is an international agreement, जिसको, uh, जो एग्रीमेंट साइन किया गया था 1987 के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली, uh, फर्स्ट ट्रीटी बतानी है हमने यूएन की to receive universal ratification, Bonn Convention, Montreal Protocol, Kyoto Protocol या पेरिस कन्वेंशन। सो आंसर क्या रहेगा आपका? आंसर यहाँ पे बी बनेगा, Montreal Protocol, ठीक है। ये फर्स्ट ट्रीटी रही है यूएन की टू रिसीव यूनिवर्सल रेटिफिकेशन, जिसको यूनिवर्सली रेटिफिकेशन मिली है वो है आपका Montreal Protocol. तो Montreal Protocol was signed by 197 countries के द्वारा इसको साइन किया गया था and was the first ever treaty of the UN to be completely ratified. Next question, Montreal Protocol was addressing which of the following, uh, environmental issue? तो इसमें से कौन से इन्वायरमेंटल इशू को ये एड्रेस करता है Montreal Protocol? ग्लोबल वार्मिंग को, एसिड रेन को, ओजोन डिप्लेशन इन स्ट्रेटोस्फीयर या एयर पोल्यूशन। आप कमेंट बॉक्स में इसके आंसर जरूर बताते जाइएगा। सो आंसर रहेगा जहाँ पे आपका option C, ozone depletion in stratosphere. तो इसका मेन प्रो जो एड्रेस करता है Montreal Protocol ये इस-, इसी से करता है, ओजोन डिप्लेशन इन स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। तो Montreal Protocol was sign to address the issue of ozone layer depletion, climate change और ग्रीन हाउस एमिशन। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्पस क्या है Montreal Protocol का? Developing cooperation among UN member to combat climate change या phase out the production and consumption of ozone depleting substances. So answer क्या रहेगा आपका? आंसर यहाँ पे बी बनेगा, ओनली सेकंड आपका, ठीक है। तो ओनली सेकंड रहेगा, फेज आउट करना production and consumption of ozone depleting substances को, ठीक है। तो Montreal Protocol और ozone depleting substances one of the most influential, uh, multilateral environmental agreement regulating the development of the more than 100 chemical called ozone depleting substances. Next question, but if a wetland is brought under the Montreux record, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सो ऑप्शंस आपके पास record in ecological character of the wetland have occurred और may occur due to human interferences. जब सेकंड की बात करें, it has a status of world heritage site. So answer बनेगा आपका जहाँ पे option A, that is only first रहेगा आपका इसमें, ठीक है। तो changes in ecological character of the wetland have occurred और may occur due to human interference, तो ये आपके लिए रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो इन केस एनी चेंज जो होती है, ठीक है, likely to happen in the wetland due to human, due to human interferences, it is listed in Montreux records में इसको रखा जाएगा।
When is International Day for Preservation of Ozone observed? सबसे पहली स्लाइड में हमने जी इस, इसके बारे में किया था। तो फिफ्थ सितंबर है, फिफ्थ अप्रैल है, सिक्सटीन सितंबर है या नवंबर फोर्टीन। सो आंसर बनेगा आपका जहाँ पे ऑप्शन सी सिक्सटीन सितंबर, ठीक है। तो सिक्सटीन सितंबर को हम ऑब्जर्व करते हैं International Day of the Preservation of Ozone Layer across the globe, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में। Next question, in which layer of the atmosphere is the ozone present? कौन से एटमॉस्फेयर की लेयर में जो है ओजोन प्रेजेंट रहता है? ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, लोनोस्फेयर या both A and B. So answer बनेगा आपका जहाँ पे ऑप्शन जहाँ पे डी, ठीक है। तो ऑप्शन जहाँ पे आपका बनेगा D, both A and B. Troposphere में भी है थोड़ा और स्ट्रेटोस्फेयर में भी है, ठीक है। ठीक है, तो ज़्यादातर अगर अप्रॉक्सीमेटली ज़्यादा पूछा जाएगा तो आ, कौन सी लेयर में एटमॉस्फेयर में था, अगर आपके पास ट्रोपोस्फेयर नहीं है तो फिर आपने स्ट्रेटोस्फेयर करना है, ठीक है। अगर आपको दोनों आ जाते हैं तो फिर आपने जहाँ पे यही करना है, both A and B, troposphere stratosphere, ठीक है। टेन परसेंट जो है earth ozone in the troposphere which extend from the surface to about ten to fifteen kilometres, ठीक है, अल्टीट्यूड। अबाउट नाइन्टी परसेंट जो अर्थ ओजोन रिसाइड रहती है इन द स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है जी, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। What is mean by ozone hole? Ozone hole का क्या मीनिंग है? Hole in ozone layer over the Arctic Circle visible in aurora lights या depletion of ozone in late winter and early spring in the Antarctic Circle. So answer क्या बनेगा आपका? आंसर आपका बी बनेगा जहाँ पे ओनली सेकंड, ठीक है, डिप्लेशन होना ओजोन का in the late winter and early spring in the Antarctic Circle में, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं सीवियर जो डिप्लेशन होती है स्ट्रेटोस्फीयर के ओजोन इन लेट विंटर है and early spring in the Antarctic is known as, उसको बोला जाता है ओजोन होल। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से कौन सा जो है इफेक्ट करता है ओजोन लेयर को? हेलोन्स इफेक्ट करते हैं, वॉल्केनिक इरप्शंस इफेक्ट करते हैं, सोलर रेडिएशंस या all the above. So answer बनेगा आपका जहाँ पे option D, all the above. Halons हो गया, वॉल्केनिक इरप्शंस हो गए, सोलर रेडिएशंस हो गए, ये सारे के सारे इफेक्ट कर सकते हैं ओजोन लेयर को। तो ये था आज का हमारा शॉर्ट सा वीडियो, जिसमें हम जैसे डेली में आपके लिए टेन से लेकर फिफ्टीन एमसीक्यूज लाता हूँ। तो ये हमारा शॉर्ट सा वीडियो था। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.